मैं निशा तिवारी, सरस्वती विद्या मंदिर सिनीडी, कक्षा दसम, पाठ नेताजी का चश्मा के प्रश्नोत्तर के अगली कड़ी में। निम्नलिखित वाक्य पात्रों की कौन सी विशेषता की ओर संकेत करते हैं? क। हालदार साहब हमेशा चौराहे पर रुकते और नेताजी को निहारते। उत्तर। हालदार साहब का हमेशा चौराहे पर रुकना और नेताजी को निहारना यह प्रकट करता है कि उनके अंदर देशभक्ति की भावना प्रबल थी और वे स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करने वाले महापुरुषों का हृदय से आदर करते थे। नेताजी को पहनाए गए चश्मे के माध्यम से वे कैप्टन की देशभक्ति को देखकर खुश होते थे, जिनके लिए उनके मन में श्रद्धा थी। और यही कारण था शायद वह कैप्टन के बारे में हमेशा चिंता करते रहते थे। ख, पान वाला उदास हो गया। उसने पीछे मुड़कर मुँह का पान नीचे थूका और सर झुकाकर अपनी धोती के सिरे से आँखें पोंछता हुआ बोला, साहब, कैप्टन मर गया। तो ये पान वाला की कौन सी विशेषता को प्रकट करता है? कैप्टन की मृत्यु की बात पर पान वाले का उदास हो जाना और सर झुकाकर आँसू पोंछना इस बात को प्रकट करता है कि पान वाले के हृदय में कैप्टन के प्रति गहरी आत्मीयता की भावना थी। भले ही उसने किसी दिन मज़ाक उड़ाया हो, लेकिन एक उससे एक लगाव था। कहीं न कहीं उसके मन में भी कैप्टन की देशभक्ति के लिए श्रद्धा थी, जिस कारण कैप्टन के मर जाने पर वह दुखी हो गया। उपरोक्त घटना से पान वाले की संवेदनशीलता और देशभक्ति की भावना का पता चलता है। वह भी देशभक्ति की भावना रखता था, परंतु बड़बोलापन के कारण ही उसने किसी दिन ऐसा कहा था कि वह लंगड़ा किया जाएगा फौज में। ग, कैप्टन बार बार मूर्ति पर चश्मा लगा देता था। कैप्टन द्वारा बार बार मूर्ति पर चश्मा लगाना यह प्रकट करता है कि वह देश के लिए त्याग करने वाले लोगों के प्रति अपार श्रद्धा रखता था। उसके हृदय में देशभक्ति और त्याग की भावना कुट कुट कर भरी हुई थी। वह कोई फौजी नहीं था, परंतु फिर भी बिना चश्मे वाली मूर्ति उसे आहत करती थी और अपने फेरी की दुकान से एक चश्मा निकालता था और नेताजी की मूर्ति पर प्रतिदिन लगा दिया करता था। इससे स्पष्ट हो जाता है कि उसके हृदय में देशभक्ति की भावना थी। अगला प्रश्न, जब तक हालदार साहब ने कैप्टन को साक्षात देखा नहीं देखा था, तब तक उसके मानस पटल पर उसका कौन सा चित्र रहा होगा? अपनी कल्पना से लिखिए। क्या कल्पना हो सकती है कि आ, हम लोग भी कल्पना कर सकते हैं कि जब तक हम लोग नहीं देखे तो ऐसा लगता हुआ कि ज़रूर कोई देशभक्ति या आज़ाद हिंद फौज का कोई सिपाही या स्वतंत्रता सेनानी रहा होगा जो ऐसा कर, या नौजवान रहा होगा जो ऐसा करता है, नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगा दिया करता है।
हालदार साय ने जब तक कैप्टन को साक्षात नहीं देखा था, तब तक उनके मानस पटल पर कैप्टन की एक भारी भरकम मज़बूत शरीर वाली रौबदार छवि अंकित हो रही होगी। उन्हें लगता था फौज में होने के कारण लोग उन्हें कैप्टन कहते थे। अगला प्रश्न। कस्बों, शहरों, महानगरों पर किसी न किसी क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति की मूर्ति लगाने का प्रचलन सा हो गया है। इस तरह की मूर्ति लगाने का क्या उद्देश्य हो सकते हैं? क, दूसरा ख है, आप अपने इलाके के चौराहे पर किस व्यक्ति की मूर्ति स्थापित करना चाहेंगे और क्यों? ग है, उस मूर्ति के प्रति आपके एवं दूसरे लोगों के क्या उत्तरदायित्व होने चाहिए? तो पहला क का हम लोग करते हैं कि इस मूर्ति के लगाने के पीछे क्या उद्देश्य हो सकते हैं। जैसे मैंने पहले भी आप लोगों को इसके बारे में चर्चा की थी। इस तरह की मूर्ति लगाने का प्रमुख उद्देश्य यह होता है कि उक्त महान व्यक्ति की स्मृति हमारे मन में बनी रहे। हमें यह स्मरण रहे कि उस महापुरुष ने देश व समाज के हित के लिए किस तरह के महान कार्य किए। उसके व्यक्तित्व से प्रेरणा लेकर हम भी अच्छे कार्य करें जिससे समाज व राष्ट्र का भला हो। जब जब हम उस मूर्ति को देखें, तब तक हम उनके कृत्यों को का अनुकरण करें, उसके पद चिन्हों पर चलने का प्रयास करें। ख का उत्तर है, हम अपने इलाके के चौराहे पर महात्मा गांधी की मूर्ति स्थापित करना चाहेंगे। इसका कारण यह है कि आज के परिवेश में जिस कारण से हिंसा, झूठ, स्वार्थ, वैमनस्य, सांप्रदायिकता, भ्रष्टाचार आदि बुराई बुराइयाँ व्याप्त होती जा रही हैं, उसमें गांधी जी के आदर्शों की प्रासंगिकता और भी बढ़ गई है। गांधी जी की मूर्ति स्थापित होने से लोगों के अंदर सत्य, अहिंसा, सदाचार, सांप्रदायिक सौहार्द आदि की भावनाएँ उत्पन्न होगी। इससे समाज व देश का वातावरण अच्छा बनेगा। ये आवश्यक नहीं है कि आप महात्मा गांधी के बारे में ही लिख सकें। ऐसा हमने कहा, अगर आपकी इच्छा हो तो किसी के महापुरुष के बारे में लिख सकते हैं और उनके सदविचारों को, जो उनके अच्छे कर्म हैं, जिनके कारण आप उस मूर्ति को लगाना चाहते हैं, उसके बारे में उसका ज़िक्र होना चाहिए। गा का उत्तर है, हमारा यह उत्तरदायित्व तो होना चाहिए कि हम उस मूर्ति की गरिमा का ध्यान रखें। हमारा क्या दायित्व होना, मूर्ति को तो लगा दिया, लेकिन उस मूर्ति को लगाने के पीछे हमारा क्या उत्तरदायित्व होना चाहिए। हम न तो स्वयं उस मूर्ति का अपमान करें अथवा उसे क्षति पहुंचाएँ और ना ही दूसरों को ऐसा करने दें। मूर्ति तो चौराहे पर लगा दी जाती है, हमेशा हम लोगों ने देखा है, लेकिन उस पर धूल गर्द पड़ी रहती है, टूट जाती है, कबूतर के बीट उस पर पड़े रहते हैं इत्यादि, लोग उस पर कचरा फेंक देते हैं। लेकिन हमेशा हमेशा हमारा ध्यान रहे कि जब भी हम वहाँ मूर्ति लगाएँ तो उसका सम्मान करें और सम्मान के दृष्टिकोण से ही हम वहाँ मूर्ति लगाते हैं। हम उस मूर्ति के प्रति पर्याप्त श्रद्धा प्रकट करें एवं उस महापुरुष के आदर्शों पर स्वयं भी चलें तथा दूसरों लोगों को भी चलने के लिए प्रेरित करें।
अगला प्रश्न। निम्नलिखित पंक्तियों में स्थानीय बोली का प्रभाव स्पष्ट दिखाई देता है। आप इन पंक्तियों को मानक हिंदी में लिखिए। तो स्वयं प्रकाश जी ने इसमें कुछ देशी शब्दों का प्रयोग किया है स्थानीय बोली का। कोई गिराक आ गया समझो, गिराक। हम समझ रहे हैं गिराक किसको कहा गया है? ग्राहक को। उसको चौड़े चौखट चाहिए तो कैप्टन किधर से लाएगा? उसको मूर्ति वाला दे दिया, उधर उसको बैठा दिया। तो इसको हम अपनी भाषा में, किताबी भाषा में जो है हमारी परिमार्जित भाषा है, मानक भाषा है, उसमें हमको लिखना है। मानक हिंदी में रूपांतरित, अगर कोई ग्राहक आ गया और उसे चौड़े चौखट चाहिए, चौड़े चौखट वाला चश्मा तो कैप्टन कहाँ से लाएगा? तो उसे मूर्ति वाला चौखट दे देता है और उसकी जगह दूसरा लगा देता है। अगला प्रश्न, भाई खूब क्या आइडिया है? इस वाक्य को ध्यान में रखते हुए बताइए कि एक भाषा में दूसरी भाषा के शब्दों के आने से क्या लाभ होते हैं। ये अंग्रेज़ी के वाक्य हैं, क्या आइडिया है? आइडिया वाला शब्द तो अंग्रेज़ी का है। तो अंग्रेज़ी शब्दों का हिंदी में समावेश होने से वाक्य प्रभावशाली, तथ्य प्रभावशाली तो हो ही जाते हैं और रोचकता भी आ जाती है। एक भाषा में दूसरी भाषा के शब्दों के आने से उस भाषा की भावाभिव्यक्ति की क्षमता में वृद्धि होती है। भावों की अभिव्यक्ति जो अभिव्यक्त करना चाहते हैं, भाषा का भंडार बढ़ता है, भाषा का स्वरूप अधिक आकर्षक हो जाता है, रोचकता आती है, प्रभावशाली बनता है और वह पठनीय भी हो जाता है। तो इस तरह से हम लोग पाठ के प्रश्नोत्तर को यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद। हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अवश्य कमेंट करें। यह आपके लिए अति आवश्यक है। धन्यवाद।